हाई दोस्तों, नमस्कार, आज हम आया है फिर से किचन में कुछ चटपठा सा बनाने, मीठा सा, अनुमाल लगाए क्या हो सकता है, चलिए बताते हैं, आज बनाएंगे हम किचन में सेवाई, चलिए सुरुवात करते हैं, सेवाई बनाना आपको बताएंगे, स्टेप बाइ स् देशी घ्यू या फिर आपके पास घ्यू नहीं है तो रिफाइन तेल डाल सकते हैं देखिए दोस्तों हमने देशी घ्यू लिया है थोड़ी से मातरा में डालेंगे आप हम से मही को यह मोटा से मही है अब इसको हम अच्छे से फूनेंगे इसको ब्राउन करेंगे इसको अच्छे से फूनेंगे कि इसका चलाएंगे जो हम अच्छे से लिखे लाल लुटे जो जाए च्छे में मही को करें तो ब्राउन हो जाता से मासित्त्त के लीसार है उन्हीं उन्हीं से माला इसको फ़स्छे स्मों दोस्तों देखें मेरा मौता वाही ब्राउम हो गया है ज़िसका बाहर मेसा निकली आगा थिpowerं श्रीम्स कारण कडाई लाल है आब माला शार यह हैं आहाँ एक कडाइक है अधर यह फthe पानीक खोलने का वेड़ करेंगे इस प्लाई खालने लगे इस्में आधा लिटर दो डालेंगे तब तक हम पानी खोलने का वेड़ का यह हाई दोस्तों देखिए दूत खौल रहे हैं अब इसमें हम इलाची पीछ लिए हैं अब इसमें इलाची डालेंगे इसको फेकेंगे नहीं इसको भी डालेंगे इसके स्वाइद बढ़ेगा अब कर दोस्तों दूत खौल रहा है और यह कटी वी बारी गरी इसको भी से में डालेंगे और एक कटूरी हमें चीनी लिया है चीनी भी इसमें डाल देंगे दूद में तो अच्छी से चलाएंगे अब इसमें हम खोड़े देर रूप कर दो मिनट रूप कर शेमें भी डाल देंगे तो मेरा सेमें बन कर तयार हो जएगा अब हम आ रहे हैं दो मिनट बर हाई दोस्तों देखिए मेरा दूद कितना अच्छा खोल रहा है दूद पानी चीनी गरी और इलाची सब कुछ इसमें डाले हैं अच्छी से पक रहे हैं खोल रहे हैं अब इसमें हम थोड़ी देर में सेमें डालने वाले हैं दोस्तों देखिए कितना तेज खोल रहा है मेरा दूद अब हम इसमें सेमें हाँ दोस्तों देखिए मेरा शेमी बनकर तयार है कितने टेष्टी बने हैं आप इसे पी सकते हैं इतने अच्छे बने हैे मेरे शेमाई अब इसी तर बनाईएगा शेमाई को अच्छ से इसी घू में भून लीजिएगा प्राउन के लीजिएगा और दूर पानी खुला लीजिएगा उसमें चीनी गरी लैशी और ये भूना हुगा शेमाई डाल दीचेगा अब इस तर बनाईश है अगर मेरे धुड अच्छा लगितों लाइक किजेगा दुतों शेर किजीएगा मेरे यूट्व चैनल पे सस्काइब कीजेगा मेरे पयार पयार दोस्तों आप लोगों मेरे तरब से बहुत बहुत धन्यमत बाइ दोस्तों कर दो